नमस्कार, स्वागत है आपका capital TV Uttar Pradesh में। मैं हूं आपके साथ सोनाली जोशी। Yogi sarkar कोरोना को लेकर हमेशा से ही सख्त रही है। यही वजह है कि देश में यूपी उन राज्यों में से आता है जो कोरोना के मामले में सबसे नीचे है। वो जिले जो अगले हफ्ते भी कोरोना मुक्त होंगे, Yogi sarkar उनके लिए खास तोहफा लाई है। देखते हैं क्या तोहफा है ये इस रिपोर्ट में।
Uttar Pradesh में कोरोना के मामले लगातार घट रहे हैं। इसके साथ ही राज्य से एक और राहत की खबर आई है। यूपी के 3 जिलों में अब एक भी एक्टिव केस नहीं है, जिसमें कासगंज, श्रावस्ती और अलीगढ़ शामिल है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने गुरुवार को एक उच्च स्तरीय कोविड-19 समीक्षा बैठक में इसकी जानकारी दी। बैठक में योगी ने कहा कि राज्य सरकार इन जिलों में अगले हफ्ते तक किसी भी नए मामले के रिपोर्ट नहीं होने पर उन्हें पुरस्कृत करेगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि बुधवार को राज्य के 33 जिलों में कोई भी नया मामला सामने नहीं आया और वहां सक्रिय मामले भी सिंगल डिजिट में हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि ठोस प्रयासों से राज्य में महामारी की दूसरी लहर अच्छी तरह से नियंत्रण में है। सीएम ने कहा कि कासगंज, श्रावस्ती और अलीगढ़ में कोविड-19 के सभी मरीज ठीक हो चुके हैं और टीम वर्क के कारण ऐसा हुआ है। इन जिलों का हौसला बढ़ाते हुए कहा कि इसमें जनप्रतिनिधियों, स्वास्थ्य कर्मियों, फ्रंटलाइन वर्कर्स, मॉनिटरिंग कमेटियों, स्थानीय प्रशासन और लोगों ने अहम भूमिका निभाई। सीएम ने साथ ही कहा कि कोरोना को काबू में करने के लिए प्रयास और जागरूकता जारी रहनी चाहिए। वहीं तीनों जिलों को आक्रामक टेस्टिंग जारी रखनी चाहिए। सीएम योगी ने कहा कि Uttar Pradesh की ट्रेस, टेस्ट, ट्रीट और टीकाकरण नीति ही है जिसके चलते राज्य 6 करोड़ कोविड-19 टेस्ट करने के आंकड़ों को पार करने वाला देश का पहला राज्य बनने की ओर है। सीएम ने बताया कि पिछले 24 घंटों में राज्य में कुल 7.1 लाख कोविड-19 टीकों की खुराक दी गई, जिससे Uttar Pradesh में 16 जनवरी से अब तक कुल 3.52 करोड़ टीके लगाए जा चुके हैं।
यूपी कोरोना से आए दिन नई जंग जीत रहा है। इसको बरकरार रखने के लिए यूपी में Yogi sarkar ने ऐसे क्षेत्रों को पुरस्कृत करने का फैसला कर लिया है। इससे बाकी क्षेत्रों को प्रेरणा जरूर मिलेगी। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh.
2 साल पहले शुरू हुई एक मुहिम, मीडिया में एक नया आंदोलन, शपथ झूठ को बेनकाब करने की, संकल्प सच को आप तक पहुंचाने का, और इस क्रांति को मिला आपका साथ। हर दिन हमसे जुड़े लोग 10 लाख 70 करोड़ से ज्यादा दर्शक हमें देख चुके हैं।
अब है आपकी बारी। Uttar Pradesh में नए आंदोलन की तैयारी। आपका कैपिटल टीवी अब और स्पेशल और fresh. Capital TV Uttar Pradesh.